इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत जाता है यह इन संक्रमनों का कारण बनने वाले कवक को मार कर काम करता है लुलिफिक 50 क्रीम का इस्तिमाल आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में किया जाना चाहिए इसे अधिक बार्या निर्धारित मात्रा से अधिक मात्रा में उपयोग न करें क्य और केवल दुषप्रभाव बढ़ा सकता है त्वचा के संक्रमन आमतोर पर दो से चार सप्ताह के उपयोग के बाद ठीक हो जाते हैं अगर आपकी स्थिती में सुधार नहीं होता है तो अपने डॉक्टर को बताएं प्रभाव क्षेत्र को साफ और सूखा रखकर और इस्त दवा के सबसे आम साइड इफेक्ट्स में आवेदन की जगह पर जलन, जलन, खुजली और लालिमा शामिल है यह त्वचा का सूखापन, छिलका या फफोला भी पैदा कर सकता है यह आमतोर पर गंभीर नहीं होते हैं और समय के साथ हल हो जाते हैं अगर यह बनी रहती है य आपको परेशान करती है तो अपने डॉक्टर को बुलाएं यदि आप किसी अलजी की प्रतिक्रिया के लक्षन जैसे की दाने, होंट, गले या चेहरे की सूजन, निगलने या सांस लेने में समस्या और मतली के लक्षन देखते हैं तो अपातकालीन सहायता लें अपनी आख को पानी से धोलें और ततकाल चिकित्सा की तलाश करें यह संभावना नहीं है कि आपके द्वारा मूह या इंजेक्शन से ली जाने वाली अन्य दवाएं इस दवा के काम करने के तरीके को प्रभावित करेंगी लेकिन इसका उप्योग करने से पहले अपने डॉक्टर से ब पूछें विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें झाल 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 झाल